सिंबल, जिनके मतलब या शुरुआत के बारे में आपको नहीं पता। सिंबल को हम ट्रैफ़िक साइंस और लोगों से लेकर हमारे फ़ोन तक हर जगह देख सकते हैं, यहाँ तक कि हाथ के इशारे भी एक तरह का सिंबल होते हैं। पर क्या आपने कभी सोचा कि इतने सारे सिंबल्स की शुरुआत की कहानी आखिर क्या है? तो मुझे एक सेवा का मौका दीजिए, क्योंकि आज हम प्राचीन एट सिंबल से लेकर कंफ्यूजिंग कंट्रोलर बटन्स तक जैसे सिंबल्स के शुरुआत की कहानी की पड़ताल करने वाले हैं। यूएसबी का लोगो। ईमानदारी से बताएँ कि कितनी बार ऐसा हुआ कि यूएसबी ड्राइव लगाते वक्त आपको उसे बार बार पलटना पड़ता हो, क्योंकि पता ही नहीं चलता कि उसे लगाना किस साइड से है। वाकई में मुझे भी बहुत दिक्कत होती है, लेकिन और भी परेशानी की बात यह है कि हर यूएसबी पर त्रिशूल जैसा ही निशान नज़र आता है, पर हमें जरा भी नहीं पता कि आखिर है क्या। एक गोला, एक चौकोर और एक तिकोना। ऐसा लगता है तीनों मेरा मज़ाक उड़ा रहे हैं। बताओ हमारा क्या मतलब है? तो बता दें कि ये सिंबल ड्राई जैक पर आधारित है। जिन्हें नहीं पता कि उनके लिए बता दूँ, असल में ये प्राचीन यूनान के समंदर के देवता पोसाइडन द्वारा धारण किए जाने वाला त्रिशूल है। त्रिशूल के तीनों सिरों पर मौजूद तीन अलग अलग शेप दर्शाते हैं कि यूएसबी को तरह तरह के डिवाइसेस से कनेक्ट किया जा सकता है। यानी ये सिंबल दिखाता है कि देवता के उस हथियार की तरह आप यूएसबी को अपनी मनचाही डिवाइस से जोड़ सकते हैं। चलो कम से कम आज ये बात तो पता चली, पर फायदा क्या है, यूएसबी अभी पहली बार में फिट नहीं होती। जीत का सिंबल। अगर आप अपनी इंडेक्स फिंगर और बीच वाली फिंगर को ऊपर करें तो इसके कई अलग अलग मतलब हो सकते हैं। ये शांति का प्रतीक हो सकता है या जीत का निशान, और हाथ की उंगलियाँ किस तरफ़ घूमी हुई हैं इसके हिसाब से यूके में एक बहुत ही गंदा निशान भी हो सकता है। लेकिन दो उंगलियों से बनाए जाने वाले इस निशान की शुरुआत बहुत ज़्यादा ब्रिटिशर्स की कल्पना से कहीं पुरानी है। इस निशान के कई मतलबों में से एक की जड़ें पक्का हंड्रेड ईयर्स वॉर से जुड़ी हुई हैं, जो कि फ्रांस और इंग्लैंड के बीच 116 सालों तक लड़ा जाने वाला युद्ध था। किस्सों की माने तो फ्रांस के सैनिक जब अंग्रेजी सेना के किसी तीरंदाज को पकड़ते तो उसे छोड़ने से पहले उसकी पहली और बीच वाली उंगलियाँ काट दिया करते थे, ताकि वो बंदा दोबारा तीरंदाजी करने लायक ना बचे। कहा जाता है कि उस दौरान अंग्रेजी सेना के जो तीरंदाज पकड़े नहीं जाते थे वो अपनी उंगलियाँ उठाकर दुश्मन को टॉन्ट करते थे, देखो मैं अब भी लड़ सकता हूँ। सुनने में भले ही बहादुरी लग रही हो, पर शायद ये महज एक किस्सा ही है। अंग्रेजी सेना के धनुष दूसरों के मुकाबले कहीं ज्यादा बड़े होते थे, जिन्हें उठाना ज्यादा मुश्किल होता था। ज्यादातर सैनिकों को उसे चलाने के लिए तीन उंगलियाँ इस्तेमाल करनी पड़ती थी, यानी अगर दुश्मन को चिढ़ाने के लिए सिंबल में अंगूठी वाली उंगली भी शामिल कर ली जाए तो ज्यादा सही रहता, जिससे ये देखने में बिल्कुल बॉय स्काउट सैल्यूट जैसा लगता है। ऑफ कोर्स आप ये दावा कर सकते हैं कि दो उंगलियाँ कटना तीन उंगलियों काटने जैसा ही था, क्योंकि बंदा तीर चलाने लायक तो उसके बाद भी नहीं बचेगा। पता नहीं सच क्या है, लेकिन ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल ने 1941 में द्वितीय विश्व युद्ध के शुरुआती चरण में इस सिंबल को फिर से लोकप्रिय बनाने में बड़ी अहम भूमिका निभाई। उस दौरान चर्चिल उंगलियों से वी का निशान बनाते हुए सबसे पहले फोटोग्राफ किए गए थे, जो जल्द ही एलाइड सेनाओं को जीत का निशान बन गया, क्योंकि वी फॉर विक्ट्री न सिर्फ इंग्लिश में बल्कि फ्रेंच और फ्लेमिश भाषाओं में भी था, जो कि ब्रिटेन के साथियों की मुख्य भाषाएँ थीं। कभी-कभी चर्चिल इस निशान को उल्टा करके भी दिखाते, जैसे दुश्मनों को ब्रिटिश एक्सेंट में संदेश दे रहे हैं कि देखा बेटा, हम अब भी तुमसे लड़ सकते हैं, लेकिन थोड़ा और गाली गलौज के साथ।
गेम कंट्रोल के कंफ्यूजिंग बटन। अब ऐसा जो कुछ वीडियो गेम लवर्स को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। हो सकता है कि आप वीडियो गेम खेलने में इतने माहिर हों कि डार्क सोल्स को स्पीड रन करते हुए महज 30 मिनट में पार कर देते हो या अपने सारे दोस्तों, यहाँ तक कि प्रो खिलाड़ियों को भी कॉल ऑफ ड्यूटी में पछाड़ देते हो। पर क्या आप बता सकते हैं कि प्ले स्टेशन के रिमोट कंट्रोल के बटन्स पर बने इन सिंबल्स का मतलब क्या होता है? जी हाँ, वो गोला, चौकोर, एक्स और तिकोना आप हर समय यूज करते हैं, तब भी जवाब नहीं जानते, लेकिन बहुत से लोगों ने इसका जवाब बहुत पहले खोज निकाला था। माना जाता है कि सोनी कंट्रोलर के बटन पर बने ये निशान असल में मारियो गेम से प्रेरित हैं। ये वही शेप है जो कि मागी कूपा, दुश्मन, classic super Mario world games में मारियो की तरफ फेंकते हैं। देखा? रुकिए, एक बार फिर से प्ले करता हूँ। लेकिन इसमें कहीं एक्स तो नजर नहीं आया। मागी कूपा केवल गोला, चौकोर और तिकोना फेंक कर ही मारते हैं। असल में वो स्पार्कल एक्स नहीं है जो इन कैरेक्टर्स के आधिकारिक पोस्ट में साफ तौर पर देखा जा सकता है, लेकिन बहुत से लोग अब भी उसी गलत यकीन पर टिके हुए हैं। लेकिन इन बटन्स के पीछे की असली वजह तो और भी ज्यादा घुमावदार है। सोनी में काम करने वाले टीयू गोटो की माने तो उन्होंने ही इस सिंबल का चुनाव किया था, क्योंकि सोनी अपने रिमोट को अपने कॉम्पिटिटर निंटेंडो से अलग बनाना चाहती थी, जो कि अक्षरों वाले रिमोट यूज करते थे। गोटो ने ऐसे निशान चुने जिसका मतलब सभी को आसानी से समझ में आ सके। तिकोना सबसे ऊपर है क्योंकि ये ऊपर की तरफ पॉइंट करता है। स्क्वायर बटन कागज के किसी टुकड़े को प्रदर्शित करता है क्योंकि सोनी ने इसे मेन्यू खोलने के लिए बनाया था। एक्स और सर्कल बटन का मतलब होता है यस और नो या कंफर्म या डिनाई। यही कारण है कि यहाँ थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, क्योंकि पश्चिमी देशों में जहाँ टिक यूज किया जाता है, जापान में उसी जगह पर गोला यूज होता है। यानी प्ले स्टेशन के बहुत सारे रिमोट में एक्स और गोले की जगह आपस में बदली हुई होती थी। जापान में कोई चीज कंफर्म करने के लिए आपको गोला बटन दबाना होता है, वहीं वेस्ट में ऐसा करने के लिए आपको क्रॉस बटन दबाना होगा। सोनी के प्ले स्टेशन के पांचवें संस्करण में ही जाकर जापान के लिए भी एक्स के बटन को कंफर्म बटन बनाया गया। अगर मैं कोई जापानी गेमर होता ना तो शुरू शुरू में मुझे बहुत दिक्कत होती, लेकिन मैं बताऊं आपको कौन से बटन दबाने चाहिए। जी हाँ, नीचे नजर आ रहे वो लाइक और सब्सक्राइब बटन। हाँ, मेरा ये बार बार का घिसा पिटा जोक पूरा हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। टोयोटा का लोगो। कार निर्माता टोयोटा का सिंबल बड़ा ही सिंपल सा है जो कि आसानी से पहचाना जा सकता है, पर सच कहूं तो थोड़ा कंफ्यूजिंग भी है। मेरा मतलब कार में तो चार पहिए होते हैं, फिर उनके लोगो में तीन गोले क्यों हैं? असल में ये लोगो 1936 में चुना गया था और कंपनी ने इसे खुद डिजाइन नहीं किया था, बल्कि इसके लिए एक कंपटीशन रखा गया जिसमें ये डिजाइन छियालीस हजार दूसरी एंट्रीज में से चुना गया था। भले ये देखने में सिर्फ कुछ गोलों का गुच्छा लगता हो, पर डिजाइन के अलग-अलग हिस्सों को अलग-अलग टोयोटा की स्पेलिंग कंप्लीट की जा सकती है। दिलचस्प है ना? मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आपको ये लोगो अब थोड़ा ज्यादा अच्छा लग रहा होगा। अब बढ़ते हैं अगले लोगो की तरफ।
हार्ट का सिंबल। क्या आपने कभी सोचा है कि किसी उल्टे तिकोने जैसे दिखने वाले इस अजीब से शेप को हार्ट का सिंबल आखिर क्यों माना जाता है? क्या आपने कभी असली हार्ट का शेप देखा है? अगर आपको हार्ट सचमुच इस शेप का नजर आए तो समझिए उसके साथ कुछ भारी गड़बड़ है। वहीं रोमांटिक प्रवृत्ति के लोग इंटरनेट पर पिंटरेस्ट और फेसबुक वगैरह जैसी साइट्स पर दावा करते हैं कि असल में ये दो जुड़े हुए दिलों को दिखाता है। ओह, कितना स्वीट है ना? पर ये पूरी तरह से निराधार है और दो जुड़े हुए दिलों को इस तरह लगाने के लिए उनके असली रूप में बहुत फेरबदल करनी पड़ेगी। तो अगर ये असली दिल की तरह नहीं दिखता या दो जुड़े हुए दिलों की तरह नहीं दिखता तो फिर ये आया कहाँ से है भाई? असल में इस सिंबल की शुरुआत कई साल ईसा पूर्व में हुई थी। उस जमाने में सिल्फियम नाम का एक बहुत ही लोकप्रिय पेड़ हुआ करता था। इस पेड़ में हार्ट के सिंबल जैसे फल लगते थे और ये उत्तरी अफ्रीका के तट पर सायरीन शहर के आसपास पाया जाता था और यूनानी लोग इसे बहुत पसंद करते थे। प्राचीन यूनान वाले इस पेड़ के इतने दीवाने थे कि इसकी तस्वीर अपने सिक्कों वगैरह पर छाप देते थे। तो इस पेड़ में आखिर ऐसी क्या बात थी? बता दें कि इसके कई यूज थे, जिनमें सबसे जरूरी था गर्भ निरोधक की तरह इस्तेमाल करना। उस जमाने में अगर आपको बिना बच्चा पैदा किए यौन संबंध बनाने हों तो गर्भ निरोध के ऑप्शन केवल सिल्फियम लेने तक सीमित थे। इसलिए पेड़ इतना ज्यादा लोकप्रिय हो गया कि दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास ये पूरी तरह विलुप्त हो गया। सिल्फियम प्रेमी प्रेमिकाओं के बीच में प्रेम संबंध बनाने के काम आता था। शायद इसलिए इसके फलों की शेप को कवि और शायर वगैरह दिल के शेप से जोड़कर दर्शाने लगे। वैसे इस थ्योरी में भी अपनी कई खामियां हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि जाना माना हार्ट सिंबल 1250 ईस्वी के बाद देखने को मिलता है, यानी सिल्फियम के विलुप्त होने के पूरे हजार साल बाद। इतने लंबे अंतराल के लिए कोई उचित स्पष्टीकरण नहीं उपलब्ध। दूसरी थ्योरी कहती है कि असल में यह हार्ट नहीं बल्कि महिला की छाती इंसानों का नितंब या मर्दों के अंडकोश की तरफ इशारा करता है। पता नहीं क्यों पर अचानक से ये सिंबल मुझे बहुत ही कम क्यूट लगने लगा है। खतरों के सिंबल। क्या आपने कभी नोटिस किया है कि बेहद घातक परिस्थितियों के खिलाफ चेतावनी देने वाले रेडिएशन और बायोहैजर्ड्स के सिंबल एकदम क्लियरली ऐसा क्यों नहीं कहते? अगर मैं किसी जंगल में रेडिएशन सिंबल देखूं तो लगेगा शायद ये पास में फिजिट स्पिनर की कोई बढ़िया सी फैक्ट्री स्थित है, लेकिन असलियत में ये सिंबल लोगों को आसपास मौजूद रेडियो धर्मिता के खतरे से आगाह करता है। इस चिन्ह को सबसे पहले नील्स गोर्डिन की अध्यक्षता वाले बर्कली के एक रिसर्च ग्रुप द्वारा साल 1946 में तैयार किया गया था। सबसे पहले ये निशान नीले बैकग्राउंड पर मेजेंटा रंग से बनाया जाता था, क्योंकि निल्सन का मानना था कि रंगों का ये कॉम्बिनेशन कम देखने को मिलता था और लोगों का ध्यान अपनी तरफ ज्यादा खींचेगा। फिर बैकग्राउंड का नीला रंग बदलकर पीला कर दिया गया और अंत में पीले बैकग्राउंड पर काले रंग से बने सिंबल को पूरी दुनिया में स्टैंडर्ड बना दिया गया, क्योंकि ये बहुत दूर से साफ नजर आने लगता है। जहां तक खुद इस सिंबल का सवाल है, निल्सन बताते हैं कि ये किसी परमाणु से निकलती हुई रेडियो धर्मिता को दर्शाता है। भाई साहब, अब ये सिंबल कितना लॉजिकल लग रहा है ना? चलो कम से कम अब ये देखने में किसी फिजिट स्पिनर जैसा तो नहीं लग रहा। लेकिन इस सिंबल का क्या?
दुनिया भर में जैविक खतरे का निशान माने जाने वाला ये सिंबल देखने में लगता मानो किसी तरह का इंक ब्लॉट टेस्ट हो। सिंबल का हुलिया कुछ ऐसा है। एक गोले को तीन काले रंग के गोले काटते हैं, जो कि बाहर की तरफ़ थोड़े पतले होते जाते हैं। इस सिंबल को डो केमिकल्स के इंजीनियर्स ने साल उन्नीस में डिज़ाइन किया था, जिसके लिए उन्हें कई निर्देशों का पालन करते हुए चलना था। उनके द्वारा डिज़ाइन किया गया ये चिन्ह किसी प्राणी को नुकसानदेह पदार्थों द्वारा तबाह होते हुए दर्शाता है। इस तरह से देखने पर ये सिंबल किसी चीज़ को तबाह करते घातक जैविक पदार्थों को दर्शाता है, जैसे कि मैं और सॉस। <laughs> ह्युंडई लोगो। ह्युंडई एक ऐसी कंपनी है जिसने दुनिया में बहुत सी आधुनिक और किफ़ायती कारें उतारी हैं। मॉडल्स के माने तो भविष्य में उनकी कारें चलते फिरते वाईफाई राउटर जैसी लगने वाली हैं, लेकिन ह्युंडई वाले भविष्य में कैसे भी कार बनाए, हमें पता है कि उनका लोगो कैसा होगा। कंपनी का लोगो इतना कारगर सिर्फ़ इसलिए है क्योंकि ये बड़ा ही सिंपल है। एक गोले के अंदर इटैलिक्स वाला एक एच एस लोगो में इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है, राइट? ह्युंडई वालों के सामने ऐसा मत कह दीजिएगा। कंपनी की माने तो ये सिर्फ़ एक एच नहीं बल्कि आपस में हाथ मिलाते हुए दो बंदों का साइड व्यू है। नहीं दिख रहा? आइए आपकी थोड़ी सी मदद कर देते हैं। ह्युंडई का कहना है कि ये लोगों में समृद्धि को दर्शाता है और कस्टमर के साथ उनके मज़बूत रिश्तों का प्रतीक है। लेकिन मेरे हिसाब से कंपनी को इन बंदों को थोड़ा और पास करके खड़ा करना चाहिए था। क्यों? जरा राइट साइड वाले बंदे के हाथ की लंबाई तो देखिए। ब्लूटूथ। ब्लूटूथ एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसकी सहायता से कम दूरी पर स्थित डिवाइस रेडियो फ्रीक्वेंसी के ज़रिए एक दूसरे से इंफॉर्मेशन का आदान प्रदान कर सकते हैं। ये वाकई में बड़े कमाल की टेक्नोलॉजी है। अगर ये ना होती तो हम आज भी तारों वाले हेडफोन के ज़माने में फंसे होते, जिन्हें महज एक बार जेब में रखने पर ऐसी गांठ पड़ती कि सुलझाने में बड़े से बड़े नाविकों के पसीने छूट जाएँ। लेकिन ब्लूटूथ के लोगों को देखकर आपको लगता होगा शायद ये बी लिखा हुआ है, पर उससे इसमें कहीं ज़्यादा मायने छिपे हैं। असल में ये लोगो नॉर्डिक रून से प्रेरित है, जो कि उन सिंबल्स को कहते हैं जिनमें वाइकिंग भाषा लिखी जाती थी। इन सिंबल्स को ज़्यादातर पत्थरों या लकड़ी पर तराशा जाता था, इसलिए उसमें गोली रेखाओं के बजाय ज़्यादातर सीधी लाइन में ही देखने को मिलती है। इमेजिन कीजिए किसी लकड़ी में आपको गोला बनाने के लिए कहा जाए तो कितना मुश्किल होगा। ब्लूटूथ का सिंबल असल में एक बाइंड रून है, जो कि दो रून्स को मिलाकर बनाया जाता है। ब्लूटूथ का लोगो बनाने वाले दो रून अंग्रेज़ी के एच और बी अक्षरों के समकक्ष माने जाते हैं। ये दो अक्षर एक महान वाइकिंग राजा को श्रद्धांजलि देने के लिए चुने गए हैं, जिनका नाम हुआ करता था हेराल्ड ब्लूटूथ। हेराल्ड की सबसे बड़ी उपलब्धि थी कि उसने तरह तरह के कबीलों और गुटों में बड़े वाइकिंग लोगों को एक झंडे तले लाकर खड़ा कर दिया। ठीक जैसे ब्लूटूथ की तरह एक्सेसरीज को ही इस डिवाइस से जोड़ देता है। स्टोरी बढ़िया है ना? पर मैंने कुछ ज़्यादा ही फेंक दिया क्या? हाँ? हो सकता है। इक्वल का निशान। क्या आपने कभी इस बात पर ध्यान दिया है कि गणित करते वक्त इक्वल का निशान आपका कितना समय बचा लेता है? इस निशान की शुरुआत होने से पहले कोई भी समीकरण लिखते वक्त गणितज्ञों को हर बार इज इक्वल टू लिखना पड़ता था। ज़ाहिर है इसमें बड़ा समय बर्बाद होता होगा। शुक्र है कि पंद्रह में मैथमेटिक्स के सुपर हीरो माने जाने वाले रॉबर्ट रिकॉर्ड और उनकी किताब द वेस्टोन ऑफ़ विट का आगमन हुआ। किताब पूरी करने के दौरान रिकॉर्ड बार बार लिखते हैं और ये लिखकर परेशान हो गए, लेकिन दूसरे गणितज्ञों की तरह उन्होंने हार नहीं मानी और समस्या का हल निकालने की ठान ली।
और इक्वल का ये निशान जाना पहचाना निशान बना डाला। अगर आप इसे डिज़ाइन किए जाने की कहानी सुनेंगे तो सोचेंगे ये आपके दिमाग में पहले क्यों नहीं आया। ज़्यादा कुछ नहीं, रिकॉर्ड ने बस समीकरण के दोनों हिस्सों को एक दूसरे के बराबर दिखाने के लिए दो बराबर लाइनों का सहारा ले लिया। <laughs> ये है सबसे शुरुआती इक्वल साइन में से एक, जो कि आज के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा लंबा हुआ करता था। जब इसे किसी समीकरण के बीच में फिट किया जाता है तो दोनों हिस्सों को एक दूसरे के बराबर बताने का सबसे आसान तरीका होता है ये। वाह, रिकॉर्ड सच में ऐसे शख्स थे जिनका कोई इक्वल नहीं है। खून में सना हुआ पीस। जब मैं बच्चा था तो खुद को परेशान करने वाले लड़कों से कहता था कि मैं लड़ाई झगड़े में विश्वास नहीं करता, क्योंकि मैं हिंसा से कुछ भी हासिल नहीं होता, ये सोचते हुए कि ऐसा करने से मैं बच जाऊँगा।
It's so dumb.
It's so dumb, it's brilliant.
No! It's just dumb!
पर क्या आपने कभी सोचा कि इस निशान की शुरुआत आखिर कहाँ से हुई थी? दुनिया भर के हिप्पीज और वृक्ष प्रेमियों का निशाना माने जाने वाला ये पीस सिंबल उतना ही कंफ्यूजिंग है जितना कि जाना पहचाना। मतलब ये दिखाना क्या चाह रहा है। गोले में बनी कुछ लाइनें, लेकिन कुछ दूसरे सिंबल से उलट हमें ये पक्का तौर पर पता है कि पीस के निशान की शुरुआत कहाँ से हुई थी। डायरेक्ट एक्शन कमेटी या डीएसी द्वारा उन्नीस सौ अट्ठावन में डीएससी वाले परमाणु हथियारों के खिलाफ थे और उनका ये सिंबल दुनिया को परमाणु हथियार रहित बनाने की तरफ इशारा करता था। एक बहुत ही आम गलत धारणा यह है कि ये सिंबल न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट के एन और डी से मिलकर बनाया गया है, लेकिन ये सच है कि ये महज एक इत्तेफाक से ज्यादा कुछ नहीं। गेराल्ड हॉल्टम, जो कि एक डिजाइन प्रोफेसर और डीएसए के सदस्य हैं, उनकी माने तो ये सिंबल फ्रांसिस्को गोया की थर्ड ऑफ मे 1808 नामक विचलित कर देने वाली पेंटिंग से प्रेरित है। इस पेंटिंग में एक असहाय किसान पर अत्याचार करते हुए सैनिकों को देखा जा सकता है। हॉल्टम की माने तो लोगों की लाइनें उस असहाय किसान द्वारा हार कर अपने हाथ खड़े कर देने का प्रतीक हैं। अगर आप गोया की पेंटिंग में नजर आने वाले बंदे को पलट कर देखें तो ऐसा ही नजर आएगा। तो अगली बार जब आपको पीस या सिंबल नजर आए तो याद रहे, इसकी कहानी खुशियों वाली नहीं बल्कि युद्ध के भीषण कीमत की याद दिलाने वाली है। ऑन ऑफ का बटन। अगर मेरी तरह आप भी बार बार चैनल बदलना पसंद करते हैं तो इस घटना से अच्छी तरह वाकिफ होंगे जिसे पावर बटन या सीधे ऑन ऑफ बटन कहा जाता है, जिसमें एक गोले के अंदर बनी एक सीधी खड़ी लाइन होती है और यह बटन ज्यादातर टीवी रिमोट के सबसे ऊपर पाया जाता है। यह सिंबल बाइनरी डिजिट से प्रेरित है, जो एक और जीरो पर आधारित भाषा होती है, जिसका प्रयोग करके कंप्यूटर अपने मदरबोर्ड में सूचना इधर उधर करते हैं। यानी पावर ऑन ऑफ का सिंबल सिर्फ एक और जीरो का कॉम्बिनेशन है, जहां गोला जीरो और खड़ी लाइन एक का प्रतीक है। ये इस हिसाब से भी लॉजिकल बनाता है कि बाइनरी भाषा का सबसे पहला कॉम्बिनेशन होता है जीरो और वन, यानी जीरो और वन का मतलब होता है किसी चीज का शुरू होना या पावर अप होना। चलिए आपसे बाइनरी में कहता हूं कि वाव फैक्ट को सब्सक्राइब कीजिए, जो होगा zero one zero one one zero zero one zero one one zero. बहुत लंबा हो गया, <laughs> मेरे ख्याल से जोक आपको भी घटिया लगा होगा ना। चलो छोड़ो, आगे बढ़ते हैं।
सिर का ताज। पूरे मानव इतिहास के दौरान और लगभग हर संस्कृति में सिर के ताज का बड़ा महत्व होता है, जिसका मतलब होता है पहनने वाला बाकियों से श्रेष्ठ है और जैसे चाहे अपनी मर्ज़ी चला सकता है। लेकिन सिर पर कोई फैंसी टोपी पहन लेने से किसी को मेरे टैक्स निर्धारित करने का अधिकार कैसे मिल गया भाई? एक थ्योरी कहती है कि ईसाई धर्म में फरिश्तों के इर्द गिर्द हमेशा रोशनी दिखती है और बहुत से राजा दावा करते हैं कि वे ईश्वर द्वारा लोगों पर राज करने के लिए नियुक्त किए गए। सो हो सकता है उसी तरफ़ इशारा हो, लेकिन इस थ्योरी को परखने पर कई खामियाँ सामने आती हैं। पहली बार तो आज के ताज से पहले डायोडेम यूज किया जाता था। फारस के सम्राटों ने इसे कम से कम 4000 ईसा पूर्व से पहनना शुरू कर दिया था और उसी जमाने के कई ग्रीक देवताओं ने भी ये पहना और 2400 ईसा पूर्व आते आते मिस्र वाले भी अपना खुद का डायाडेम यूज कर रहे थे। यहाँ तक कि दुनिया का सबसे पुराना ताज, जिसे कॉपर एज क्राउन कहा जाता है, जो यहूदा के रेगिस्तान में पाया गया था, वो भी बत्तीस से 4000 साल पुराना है। यानी डायाडेम और ताज वगैरह का इस्तेमाल ईसाइयत का उदय होने से कहीं पहले से होता आ रहा है। तो फिर अब कौन सी थ्योरी बचती है? बचती है ना। लेकिन ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। राजाओं द्वारा ताज का इस्तेमाल लॉजिक के आधार पर आधारित हुआ, क्योंकि ये महँगे धातुओं बेशकीमती नगीनों से जड़े होते हैं, जो कि आम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, और ये पहनने वाले को अलग बनाता है। उन्हें सिर्फ सिर पर ही पहना जाता है ताकि वे दूर से नजर आएं और सभी को इसे पहनने वाले की ताकत का एहसास हो जाए। और अगर इसे पहनने से उसकी हाइट भी थोड़ा लगने लगे तो फिर तो क्या ही कहने। एक दूसरी थ्योरी कहती है कि शायद ताज का विकास युद्ध क्षेत्र में पहने जाने वाले हेलमेट से हुआ हो, जहाँ व्यक्ति जितना इंपॉर्टेंट होता और उसका हेलमेट उतना मजबूत और शानदार होता। मुझे भी इतनी ऊंचाई तक पहुंचाने के लिए दूसरे यूट्यूब चैनलों से बड़ा युद्ध करना पड़ा, तो शायद मुझे भी कोई छोटा मोटा ताज पहन लेना चाहिए, है ना? थम्स अप का सिंबल। लोग किसी की तारीफ करने या उसका समर्थन करने के लिए अक्सर अंगूठा ऊपर करके दिखाते हैं, पर क्या आपने कभी सोचा है दुनिया भर में इस्तेमाल किए जाने वाले इस सिंबल की उत्पत्ति आखिर कैसे हुई? तो जवाब जानने के लिए हमें इतिहास में बहुत पीछे जाना पड़ेगा, जब प्राचीन रोम के कोलोजियम में लड़ाइयाँ हुआ करती थी। जब मैदान में कोई योद्धा किसी दूसरे योद्धा को पटका नहीं देता तो वह स्टेडियम में मौजूद सबसे महत्वपूर्ण शख्स की तरफ घूमकर इशारे का इंतजार करता, चाहे वो अहम शख्स शहर का कोई अधिकारी हो या खुद रोमन सम्राट। अब अहम शख्स का इशारा ही हारने वाले की जिंदगी का फैसला करता। आपको जानकर हैरानी होगी, अंगूठा ऊपर करने का मतलब होता मौत। अंगूठा तलवार का प्रतीक था, जिसके ऊपर होने का मतलब होता था वार करना जारी रखो। यानी एक तरह से संभल का यह मतलब हुआ कि शाबाश, अब जाओ इस बंदे को मौत के घाट उतार दो। यानी जब हारने वाले की जिंदगी बख्शनी होती तो अंगूठे को नीचे की तरफ किया जाता होगा, है ना? जी नहीं, बल्कि वो अधिकारी अपने अंगूठे को दूसरे हाथ के पीछे छिपा लेता, मानो तलवार को म्यान में रख रहा हो। माना जाता है कि नीचे की तरफ मुड़े हुए अंगूठे का निशान इसलिए शुरू हुआ क्योंकि ऊपर के अपोजिट नीचे झुका हुआ अंगूठा लोगों को ज्यादा आसान लगा। तो अगली बार जब आप अपने बच्चे को ढांढस बनाने के लिए उसे थम्स अप दिखाते ना, ध्यान रहे इस सिंबल का इतिहास काफी खूनी है भाई।
यिन यांग का सिंबल। यिन यांग का वो जाना पहचाना सिंबल काफ़ी जमाने से चला आ रहा है, जिसका सबसे पहला इस्तेमाल चौदहवीं सदी ईसा पूर्व में देखा गया था। यह सिंबल चौंतीस सौ साल पुराना है और चीन में तो ये ताओवाद से जुड़ा प्रतीक माना जाने लगा। पर आज ये दुनिया भर में योगा प्रैक्टिस करने वालों के कमरों की दीवारों पर देखा जा सकता है। असल में ये सिंबल दो पूरक शक्तियों के आपसी संतुलन को दिखाता है, जहाँ दोनों में एक दूसरे का छोटा सा भाग मौजूद होता है। इस चिन्ह को फिलॉसफी और आध्यात्मिकता से भरे मतलबों से जोड़ा जाता है। पर आपको हैरानी होगी कि इस सिंबल के पीछे की प्रेरणा असल दुनिया के पहाड़ हैं। असल में यिन का शाब्दिक अर्थ होता है पहाड़ी की परछाई वाला हिस्सा और यांग का मतलब होता है पहाड़ी का धूप वाला हिस्सा। यानी ये चिन्ह किसी पहाड़ी की धूप और परछाई वाली ढलानों को ऊपर से दिखाता है और दोनों ढलानों पर मौजूद गड्ढों और उभारों के चलते दोनों तरफ़ थोड़ी सी धूप और छांव मौजूद होती है। काश कि दूसरे सिंबल्स का मतलब भी इतना आसान और सिंपल होता तो मेरा ये काम कितना आसान हो जाता है ना। उल्टा क्रॉस। अगर आपने अपने स्कूल या कॉलेज में गॉथिक फ़ैशन का ज़बरदस्त शौक रखने वाले किसी बंदे या बंदी को देखा है तो आपने उनके गले में लटका हुआ ये उल्टा क्रॉस ज़रूर देखा होगा। इस छोटे से चिन्ह को दीवारों की ग्राफिटी, लोगों के नेकलेस और यहाँ तक कि पारंपरिक समाज के प्रति बागी रवैया रखने वाले बंदों के हाथों पर बने टैटू में भी देखा होगा। तो अगर आपके मन में कभी ये ख्याल आया है कि साफ़ तौर पर ईसाई विरोधी दिखना वाले इस चिन्ह की उत्पत्ति कहाँ से हुई, तो आपको ये जानकर हैरानी होगी, जवाब है खुद ईसाइयत से। जी हाँ, आपने सही सुना। दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाला धर्म विरोधी चिन्ह असल में खुद एक धार्मिक चिन्ह है। खासतौर पर कहा जाए तो ये सेंट पीटर का प्रतीक है। जी हाँ, वही जन्नत के दरवाजों पर खड़ा हुआ शख्स। ईसाई लोग मानते हैं कि सेंट पीटर बेकर्स मोचियों, ताला बनाने वालों और दूसरे कारीगरों को संरक्षण देते हैं। वे यीशु के सबसे प्रियतम शिष्यों में से एक थे और उन्हें अपने धर्म के लिए शहादत देनी पड़ी। अब आप पूछेंगे कैसे? जब रोमन सम्राट के अधिकारी सेंट पीटर को सूली पर चढ़ाने लगे तो उन्होंने अधिकारियों से विनती की कि उन्हें उल्टी सूली पर लटकाया जाए, क्योंकि वे खुद को ठीक यीशु की तरह सूली पर चढ़ाए जाने के काबिल नहीं मानते। अपने इतिहास के ज़्यादातर हिस्से के दौरान पीटराइन क्रॉस कहा जाने वाले उल्टा क्रॉस बगावत का प्रतीक नहीं, बल्कि सेंट पीटर और ईसाइयत के प्रति समर्पण का प्रतीक माना जाता था। फिर बीसवीं सदी में जब मेटल रॉक, खासकर ब्लैक मेटल रॉक म्यूज़िक का उदय हुआ, तब ये चैनल ईसाई विरोधी मतलब अख्तियार करने लगा। मेरे ख्याल से इससे बड़ी बगावत क्या ही होगी, है ना? किसी बेहद धार्मिक चिन्ह को उठाकर धर्म विरोधी चिन्ह के रूप में प्रचलित कर दिया जाए। तो अगली बार जब आपको मेटल म्यूज़िक का कोई शौकीन नज़र आए तो उसे चढ़ाने के लिए सेंट पीटर के प्रति उनके समर्पण की तारीफ़ ज़रूर करना। पाई का चिन्ह। एरोस्पेस इंजीनियर्स और बेकरी में काम करने वालों के बीच कौन सी बात कॉमन होती है? दोनों ही दिन भर पाई की बात करते रहते हैं। <laughs> शुक्रिया शुक्रिया। अगर आप दसवीं की मैथ भूल चुके हैं तो बता दूँ कि ये पाई का सिंबल है जिसकी वैल्यू 3.141 के बराबर होती है। पाई से किसी गोले का क्षेत्रफल, उसकी परिधि या कोई भी दूसरी गोल चीज नापी जा सकती है और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण नंबर है। पाई की खोज सारेक्यूज निवासी आर्किमिडीज ने करीब 250 ईसा पूर्व में की थी, लेकिन उन्होंने उसका चिन्ह नहीं बनाया था, जिसका श्रेय जाता है अठारहवीं सदी के गणितज्ञ विलियम जोन्स को। जोन्स बार बार पाई लिखकर ऊब चुके थे, सो उन्होंने उसका एक सिंबल बना डाला। उन्होंने पैरामीटर के ग्रीक शब्द के पहले लेटर को ही पाई का सिंबल बना लिया। यानी अगर उस दिन जोन्स एरिया कैलकुलेट कर रहे होते तो क्या पता आज पाई की जगह अल्फा यूज हो रहा होता। अगर ऐसा होता है तो वाकई मैथ्स आज और भी बोरिंग सा बन चुका होता। एंड का सिंबल एम परसेंट एक बहुत ही कमाल का कैरेक्टर है। ये छोटा सा सिंबल किसी भी दो अक्षरों को एक जाने पहचाने ब्रांड नेम में बदल सकता है, जैसे कि H N M, A N W, M N M, A N E. माना कि लास्ट वाला दूसरों के मुकाबले ज़्यादा फेमस नहीं है, पर फिर भी ये एंड शब्द को शॉर्ट में लिखने का एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है। पर थोड़ा अजीब नहीं है? लेकिन पूंछ वाले आर्ट से दिखने वाले इस सिंबल का एंड से क्या संबंध है? तो बता दूं, दोनों के बीच में अच्छा खासा कनेक्शन है। इस सिंबल की कहानी शुरू हुई थी प्राचीन रोम में, जब आम बोलचाल में लैटिन भाषा का इस्तेमाल होता था। लैटिन भाषा में एट का मतलब होता है एंड, और आपने सीजर की मशहूर लाइन एट टू ब्रूटे में भी सुना होगा, जिसका मतलब होता है तुम भी ब्रूट्स। लेकिन भाषा रोमन साम्राज्य के पतन के बाद जारी रही और बाद के लेखन लैटिन भाषा की शब्दावली इस्तेमाल करते रहे। एट लिखने के तरीके में सदियों तक बदलाव होते रहे, जहां ई और टी धीरे धीरे दूसरे के पास आते गए ताकि पन्ने पर जगह बचाई जा सके। हालांकि ये पक्के तौर पर तो नहीं पता कि ई और टी आपस में मिलकर एम परसेंट कब बन गए, पर कम से कम इस चिन्ह की शुरुआत का तो पता चल ही गया हमको, है ना। पर कहानी अभी बाकी है। भले ही हमने चिन्ह की उत्पत्ति का पता लगा लिया हो, पर उसके इस अजीबोगरीब नाम के बारे में हमें अभी भी नहीं मालूम। क्या एम परसेंट भी लैटिन भाषा का कोई शब्द है? जी नहीं। 1800 के दशक में एम परसेंट का चिन्ह अपनी लोकप्रियता के चरम पर था और उस जमाने में इसे एंड कहा जाता था। उस समय एंड इतना कॉमन हो चुका था कि बहुत से स्कूलों में इसे अंग्रेजी भाषा के अक्षरों के साथ 27वें अक्षर के रूप में पढ़ाया जाने लगा और अल्फाबेट लिखते वक्त जेड के बाद एम परसेंट आता। लेकिन टीचर्स को जल्दी एहसास होगा कि X Y Z and eight कहना बड़ा अटपटा लग रहा था, जो बच्चों के लिए अल्फाबेट याद करना कठिन बना देता। इससे निपटने के लिए अल्फाबेट को X Y Z and पर से एंड पढ़ा जाने लगा। पर से मतलब होता है खुद, जो कि अल्फाबेट पढ़ते वक्त बच्चों की सांस तोड़ने के लिए यूज किया जाने लगा। जब बच्चों ने इसे पढ़ना शुरू किया तो एंड पर से एंड बिगड़ते बिगड़ते एम परसेंट बन गया और इस तरह आड़े तिरछे रास्तों से होते हुए इसके चलने का इतिहास यहाँ तक आ पहुंचा है। लेकिन अभी भी किस्सा थोड़ा बाकी है और क्योंकि एक और दिलचस्प सा चिन्ह है जो कि दिखने में एंड जैसा लगता है, इस वर्ड को जरा जूम करके देखिए, क्या आपको कोई दूसरा सिंबल नजर आ रहा है? आपको थोड़ा हिंट देता हूँ। मैथ में यूज किया जाने वाला प्लस या जोड़ने वाले सिंबल की शुरुआत भी एम परसेंट से हुई थी। प्लस चिन्ह को बनाने वाला क्रॉस ई और टी के मीटिंग पॉइंट से लिया गया है। लॉजिकल भी है क्योंकि एंड और प्लस का मतलब लगभग एक ही होता है। इससे पहले प्लस और माइनस के लिए गणितज्ञों को पी और एम का इस्तेमाल करना पड़ता था। आज हम जिन चिन्हों को देखते हैं उन्हें सबसे पहले चौदह सौ नवासी में छापा गया था, जो कि धीरे-धीरे बहुत ही लोकप्रिय होते चले गए। प्रॉमिस है कि बस हो गया है, अब मैं एम परसेंट की बात आगे नहीं करूंगा। वेंडी का लोगो। आप इस मुस्कुराते हुए चेहरे को वेंडी के नाम से जानते होंगे। वेंडी फूड चेन का लोगो जो खुशी-खुशी लोगों को उन्नीस सौ उनहत्तर से ही चीज़ पोटैटो बेचता चला आ रहा है। देखने में वेंडी किसी कार्टून जैसी लगती होगी, पर बता दें वो पूरी तरह से असल है। और जी नहीं, मैंने एनीम यानी ओवरडोज नहीं ले रखी। मैरी लू थॉमस चेहरे पर मुहासों और लाल बालों वाली एक लड़की थी जो कि डेव थॉमस की बेटी थी। उस बच्ची को एल और आर कहने में बड़ी दिक्कत होती थी, जो कि एक बड़ी समस्या थी, क्योंकि बच्चे के नाम में अक्षर कई बार आते थे, सो परिवार वाले उसे प्यार से वेंडी बुलाने लगे। आगे चलकर डेव थॉमस ने हैमबर्गर की एक दुकान खोली और उनके लोगों में वेंडी का चेहरा पेंट करवा दिया। पर वेंडी थोड़ा ज़्यादा पुरानी नहीं लग रही है, ऐसा इसलिए क्योंकि आप पुराने वाले लोगों को देख रहे हैं। पेश है 2013 वाला ब्रांड न्यू लोगो। दोनों लगभग एक जैसे ही है, बस दाएँ वाले में एक संदेश छिपा हुआ है। क्या आप बता सकते हैं वो क्या है? आइए थोड़ा जूम करते हैं। जैसा कि बहुत से कस्टमर्स ने नोटिस किया, वेंडी के कॉलर के नीचे खुफिया अंदाज में मॉम लिखा हुआ है। कंपनी तो कहती है कि ये महज एक इत्तेफाक है, पर दूसरों का मानना है कि असल में मार्केटिंग का तरीका है। ऐसा तरीका जिसमें विज्ञापन सामने आए बगैर आपके दिमाग को प्रभावित करता है, और उसका मकसद यही है कि लोगों को लगे कि वेंडी के खाने में घर के खाने जैसा स्वाद होता है, ठीक जैसा आपकी मॉम प्यार से आपके लिए बनाती है। मेरी तो भैया यूट्यूब है, इसलिए मेरे लिए कभी कुछ बना करके नहीं आया। फ़िल्म अवार्ड के पत्ते। इमेजिन कीजिए आप किसी मूवी थिएटर में बैठे हैं, लाइट बुझती है और ट्रेलर शुरू हो जाता है। नाटकीय म्यूज़िक के साथ नज़र आते हैं उम्र दराज होते एक्टर जो मरने से पहले किसी भी तरह ऑस्कर जीतना चाहते हैं। और फाइनली पिक्चर का नाम है wow facts द मूवी. आप तुरंत समझ जाते हैं ये बहुत ही ज़बरदस्त मूवी है, क्योंकि इसके नाम के इर्द गिर्द पत्तों की ये माला बनी हुई है। पता नहीं क्यों पर गेहूँ की बालियों की सी ये आकृति मूवी अवार्ड्स के नाम के साथ हमेशा नज़र आती है। लेकिन ऐसा क्यों? ज़ाहिर है किसानों का यूनियन इतना पावरफुल तो नहीं हो सकता जैसा कि वीडियो के कुछ दूसरे चिन्हों के साथ मामला था। इस चिन्ह की जड़ें भी इतिहास में छिपी हुई हैं। प्राचीन रोम और यूनान दोनों में ही इस माला को विजेता माने जाने वाले लोगों के सिरों पर रखा जाता था। आप चाहे कोई महान पहलवान रहे हो या कोई जाने माने शायर, अगर आप जीतते तो आपके सिर पर पत्तों का ताज ज़रूर रखा जाता। यहाँ तक कि रोमन सम्राट भी इसे यूज़ करते थे, जैसा कि उनकी कई मूर्तियों में देखा जा सकता है। लेकिन ऐसा किया क्यों जाता था? यूनानी पौराणिक कथाओं के माने तो एक बार देवता अपोलो को एक परी से प्यार हो गया, पर शायद वो परी अपोलो को पसंद नहीं करती थी और उनसे बचने के लिए उसने खुद को एक पेड़ बना लिया। इस पेड़ के पत्तों का ताज गिरता था, जिससे अपोलो ने अपने सिर पर पहनना शुरू कर दिया। अपोलो को एक बड़ा विजेता माना जाता था, सो पत्तों का ताज भी जीत से जोड़कर देखा जाने लगा। लेकिन पता नहीं लोग उसे विजेता क्यों मानते हैं। सोचिए जरा, लड़की ने उनसे बचने के लिए खुद को पेड़ बना लिया। यहीं से हमें अंग्रेज़ी का to rest on one's laurels मुहावरा भी प्राप्त होता है, जिसका मतलब होता है आज मेहनत करने के बजाय अपनी पुरानी उपलब्धियों पर नाज करके बैठे रहना। आज ये पत्ते दर्शकों को ये बताते हैं कोई मूवी बाकियों से थोड़ा हटकर है तो इन गर्मियों में वाव फैक्ट के मूवी प्रीमियर के लिए तैयार हो जाएँ। लेकिन मुझे तो अभी यकीन नहीं हो रहा कि विंस वॉन को मिस्टर बीस्ट के रूप में कास्ट किया गया था। अरे यार।
छिपे हुए मुर्गे। अगर आप यूएसए में रहते हैं तो चिक फिले से ज़रूर वाकिफ होंगे। 1946 में स्थापित की गई ये फास्ट फ़ूड चेन शायद दुनिया का इकलौता ऐसा फ़ूड बिज़नेस है जो कि केएफसी का मुकाबला कर सकता है। इसका लोगो केएफसी से कहीं ज़्यादा पेचीदा और जटिल है। चिक फिले खाने वाले ज़्यादातर लोग उनके लोगों में छिपा ये बड़ा सा मुर्गा तो देख लेते हैं, पर कम ही लोगों को पता होगा कि इस लोगों में चार और मुर्गे छिपे हैं। जी हाँ, सचमुच, आइए एक नज़र करके उनको देखते हैं। एक मुर्गा सी में छिपा है और फिर दूसरा एच में। आई में छिपे हुए ये छोटे जनाब और उसके बाद के वाला मुर्गा और फिर एफ़ और आई वाला मुर्गा। सबसे लास्ट वाला मुर्गा है, जिसकी चोंच कैपिटल ए में बनी हुई है।
Look at all those chickens.
चिक फिले ने कभी ने कहा कि उन्होंने ऐसा जानबूझकर किया था। सच तो यह है कि इन छिपे हुए मुर्गों को देख पाना बहुत ही मुश्किल है, पर शायद मेरे दिमाग में मुर्गों का ख्याल कुछ ज़्यादा रहता है, क्योंकि मुझे तो वो साफ़ नज़र आ रहे हैं। क्या आपको मुर्गे दिख रहे हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में आकर बताएँ। टोबलेरोन। हमें टोबलेरोन वालों का शुक्रिया अदा करना चाहिए, क्योंकि अगर ये चॉकलेट ना होती तो दुनिया भर में डैड्स को पिछले 115 सालों से फादर्स डे पर कौन सी चीज़ गिफ्ट मिल रही होती? तिकोने आकार की इस चॉकलेट में लोगों में स्विट्जरलैंड की ये चोटी नज़र आती है, पर इस लोगों में आखिर और क्या कुछ छिपा है? जवाब है एक पूरा का पूरा भालू। जब आप लोगों की पहाड़ी की ये खाली जगह भरते हैं तो एक भालू की आकृति साफ़ नज़र आती है। ये कोई इत्तेफाक नहीं, बल्कि उस शहर की तरफ़ इशारा करता है जहाँ चॉकलेट की स्थापना हुई। बर्न, जिसे भालुओं का शहर कहा जाता है, और शहर के झंडे पर भी भालू देख सकते हैं। चॉकलेट का नाम टोबलेरोन है। इसके संस्थापक एमिल और थियोडोर टोबलर और शहद के इटालियन शब्द टोरोन को आपस में मिलाने से बना है। संयोग से टोबलरोन नाम में बर्न शहर की स्पेलिंग बी ई आर एन भी उसी क्रम में मौजूद है। यानी ये लोगो वाकई में छिपे हुए मायनों के एक भंडार जैसा लगता है। रहस्यमयी मछली। अगर आपने अमेरिका की कारों पर चिपका हुआ स्टिकर देखा है तो जानते होंगे कि मछली सा छेद असर दे रहे हैं। इस सहित का प्रतीक है। क्रॉस के बाद ईसाई धर्म का ये दूसरा सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला प्रतीक है। लेकिन क्यों? क्या यीशु का वो बेहद से कोई संबंध था? मेरा मतलब है कि दोनों की शक्ल तो खूब मेल खाती है। लोगों में गलत धारणा यह है कि ये निशान में रहकर ऑफ़ द मल्टीट्यूब को दर्शाता है। बाइबल का ऐसा किस्सा जहाँ यीशु ने हज़ारों की भीड़ की भूख, वहाँ कुछ रोटियों और मछलियों से हज़ारों लोगों की भूख शांत कर दी थी। लेकिन मछली की इस दिशा की उत्पत्ति इस कहानी से नहीं हुई थी। अगर कहानी ये कारण होती तो फिर इसके चिट्ठे के अंदर एक सीईओ उस जैसा ये रहस्यमय शब्द क्यों लिखा होता? असल में ये प्राचीन उधारी अक्सर है, जो शायद दस शब्द बनाते हैं। इसे समझने के लिए हमें फिर से एक बार प्राचीन रूम में चलना होगा। उस जमाने के यीशु या ईसाइयत को नहीं मानते थे, उनके खुद के अलग भगवान हुआ करते और ईसाइयों का रोम में खूब उत्पीड़न भी हुआ। तो ये मछली ईसाइयों द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला एक खुफिया निशान थी, जो कि अक्सर समाधि स्थलों, गलियों या कभी कभार धूल मिट्टी पर भी बनाया जाता था और ईसाइयों के मिलने की जगह की सूचना देता था। ऐसा इसलिए है क्योंकि ग्रीक भाषा में मछली को इतिहास कहा जाता है। उल्टा पढ़ने पर यह शो का नाम बनता है। मछली यूज़ करने के पीछे लॉजिक था, इसका ईसाइयत से कनेक्शन बहुत ज़्यादा है। रोमन साम्राज्य के अधिकारी समझ न पाए कि यहाँ इस आय का भी मतलब है। वहीं मछली के अंदर एक सौ ये को लेकर और भी विवाद है। कुछ का कहना है कि दस का सदियों से अंतराल पर बिगड़ा हुआ रूप है ये। वहीं दूसरों का कहना है कि इन अक्षरों का मैसेज है इस क्रिस्टोस थियो इसोट सोटारे, जिसका ग्रीक भाषा में मतलब हुआ ईसा मसीह परमेश्वर के बेटे हैं। लेकिन पता नहीं, मैं भी इस थ्योरी को लेकर ज्यादा कंफर्म हूं नहीं भाई। Christ at the rate Yahoo dot com, ये तो हम सब मानेंगे कि एट द रेट के बिना हमारे ईमेल एड्रेस बड़े अजीब लगते। तो एट द रेट की जगह हम क्या यूज करते? हैश का साइन या परसेंटेज वाला, या ये जिसका मुझे नाम भी नहीं पता, इसे पिलक्रो कहते हैं। ये मुझे भी नहीं पता था इसका नाम ये होता है। अब टॉपिक से हम भटक रहे हैं, तो आइए एट साइन पर वापस चलते हैं। माना ये हमारी जिंदगियों का एक अहम हिस्सा बन चुका है, पर क्या किसी को पता है कि इस घुमावदार ए की शुरुआत आखिर कहाँ से हुई? आपको जानकर बड़ी हैरानी होगी, इस सिंबल की शुरुआत असल में बहुत पुरानी है। साल 1436 में प्रिंटिंग प्रेस आने और उसके कुछ समय के बाद भी किताबों की कॉपी बनाने वाले सबसे आसान तरीका यही इस्तेमाल करते थे, हाथों से उनकी नकल उतारना। ये काम बहुत ही कठिन लगता है, लेकिन मध्यकालीन युग में यूरोप भर के ईसाई पादरी इस काम में जुट गए। अगर पादरियों के मठ के पास जगह और पैसे होते थे तो किताबों की नकल करने के लिए अलग से स्क्रिप्टोरियम कहा जाने वाला एक पूरा का पूरा हॉल बनाया जाता। किताबों की नकल उतारने में स्याही बहुत ज्यादा खर्च होती थी, इसलिए लिखने वालों ने स्याही बचाने के लिए एक पूरा का पूरा ए लिखने के बजाय उसकी जगह घुमावदार ए लिखना शुरू कर दिया। स्याही बचाने के साथ साथ ये लिखावट की रफ्तार बनाए रखने के लिए भी सही था। किताबों की नकल उतारने के अलावा इस चिन्ह का पहला इस्तेमाल फ्लोरेंस में रहने वाले फ्रांचेस्को लापी नाम के एक व्यापारी द्वारा 1536 में लिखे गए खत में किया गया। मुझे जानना है कि वो बंदा जीमेल को ज्यादा पसंद करता रहा होगा या फिर याहू को। तो क्या आपने इस वीडियो में कुछ नया सीखा? क्या आपको किसी ऐसे सिंबल की शुरुआत के बारे में पता है जिसे हमने वीडियो बना दिखाया हो? अगर हाँ तो नीचे कमेंट बॉक्स में आकर बताएं, और हाँ, देखने के लिए शुक्रिया।